हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स, आज बना रही हूँ मैं खमन ढोकला की रेसिपी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में छन, छलनी रख के उसके ऊपर से मैंने डेढ़ कटोरा बेसन ले लिया है और अब मैं इसको अच्छे से छान लूँगी ताकि इसमें जो भी कूड़ा करकट, कचरा कुछ भी हो वो निकल जाए। तो बेसन को हमेशा छान के ही लेना चाहिए। तो इसको मैं अच्छे से छान लूँगी बेसन को। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, इतना मेरा कचरा निकल गया है बेसन से। तो मैंने बेसन छान के ले रख लिया है और यहाँ पे ऐड कर लूँगी मैं इसके ऊपर से एक चम्मच चीनी, आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी। और इसमें अब थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करके इसका एक बैटर, एक घोल तैयार कर लूँगी। तो ये देख सकते हैं, एक अच्छा सा पेस्ट, एक अच्छा सा घोल तैयार कर लिया है। और अब इसके ऊपर से मैं एक इनो डाल दूँगी, ये देख सकते हैं। और इनो डालने के बाद इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी, एक साइड में ही घुमाऊँगी मैं इसको ताकि इसका अच्छा सा बैटर बन के रेडी हो। तो ये देख सकते हैं, ऐसे घुमाती जाऊँगी और ये देख सकते हैं मेरा बैटर बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये देख सकते हैं एकदम से ऐसे ऐसा घोल बनना चाहिए, ये देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये मेरा बनके रेडी हो चुका है लगभग। इसको मैं अच्छे से फेंट लूँगी। ये देख सकते हैं एक तार में निकलना चाहिए बेसन को। और अब यहाँ पे मैंने एक थाली में तेल या घी कुछ भी लगा सकते हैं, मैंने तेल लगा के ग्रीस कर लिया था और इसमें मैं इसको ऐड कर लूँगी, डाल लूँगी। और इसको अब मैंने कढ़ाई पे, गैस पे कढ़ाई में थोड़ा पानी डाल के एक स्टैंड डाल रखा है नीचे से, आप गिलास या कटोरा कुछ भी डाल सकते हैं। उसके ऊपर से मैंने थाली डाल के ढक्कन लगा के पकने के लिए रख दिया है। इसको मैं 40 या 45 मिनट में तक पकने के लिए छोड़ दूँगी। और यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले रखी है और इसमें मैंने थोड़ा सा तेल डाल के उसमें मैंने सरसों के दाने, चीनी, नमक और हरी मिर्च डाल दिए हैं और ऊपर से एक गिलास पानी डाल दिया है और ऊपर से एक नींबू का रस डाल लिया है। तो ये देख सकते हैं ये मेरा पानी तैयार हो चुका है ढोकला के लिए और यहाँ पे मेरा ढोकला बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। और मैं इसकी साइडें काट के इसको शिफ्ट कर लूँगी दूसरी प्लेट में। ये देख सकते हैं साइडें मैंने काट ली है और दूसरी प्लेट में मैंने इसको शिफ्ट कर लिया है और इसको मैं अब काट लूँगी, छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये मैंने काट के रेडी कर लिया है। तो ये देख सकते हैं। और अब मैं इसके ऊपर से जो मैंने पानी बनाया था ढोकले के लिए उसको मैं डाल दूँगी ऊपर से, ये देख सकते हैं, ताकि ये अच्छा बने और एकदम जूसी जूसी बने। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, एकदम ढोकला बन के रेडी हो चुका है। तो अगर ये रेसिपी किसी को पसंद आती है, आप लोगों को पसंद आती है तो please like, share and subscribe ज़रूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और ये वीडियो एंजॉय ज़रूर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो एंजॉय करें और thanks for watching and bye bye.